हेलो गाइज, वेलकम टुमाइज यूट्यूब चैनल, दिसीस कुछबुचैन और तोड़े वीडियो इस वीडियो पूरा वीडियो एंड तक देखना क्योंकि यहां पे मैं आपको वन डे बिफोर किस तरह से प्रेपरेशन करनी है और साथी साथ पेपर किस तरह से अटेम कर करवा सकता है, तो यहां पे आपको यह वीडियो पूरा देखना है, तो मैं यह बात कहना चाहूंगी कि यहां पे जैसे आपका ड्राफ्टिंग का जो सब्जिक्ट है, आपने अच्छे से पड़ी लिया होगा, मैं मान के चल रहूं, इन केस अगर आपका अच्छे से नहीं हुआ होगा, तो मैं कुछ आपको टेप्स और ट्रेक्स देने वाली हूँ, ताकि आपका जो सब्जिक्ट है काफी उस पे ग्रिप आजाए, अगर अभी तक आई नहीं है, तो यहां पे आपको ड्राफ्टिंग, मैं सजेस्ट करूंगी, अगर आप मॉडियो से करते हो, तो और किस तरह से आपने पढ़ाई करनी चाहिए, विफूर द बन डी ऑफ एग्जाम, जैसे अभी आपकी एग्जाम है, तो किस तरह सापको प्रपैर करना चाहिए, उस बारे में थोड़ी से भी आपे बात कर लेते हैं, जैसे की मैं आपको ही कहना चाहती हूं कि सबसे पहले आपको decide करना पड़ेगा selection of chapters आपको decide करना पड़ेगा कि कौन सी chapters आपको पहले करने है और कौन सी chapter आपको बाद में करने है तो मेरी first tip आपको है जो selection of chapters की है मतलब कुछ chapters जिसमें बहुत सारे छोटे-छोटे chapters है और कुछ बहुत बड़े-बड़े chapters है जिससे अगर में small chapters की यहाँ पर बात करूँ तो balance यहाँ पर आपके बन जाएंगे big chapters, right? तो में small chapters यहाँ पर बोल देखते हूं जिसे chapter 5, 6, 7, 9, 10 यह काफी छोटे chapters है और काफी easy chapter है जिससे chapter 5 में अगर आप देखोगे तो सिफ ड्राफ्ट से जादा कुछ इसमें है नहीं तो जस्ट आपको एक बार ड्राफ्ट को go through कर लेना है chapter 6 जो है जिसमें rates, SLP वगेर special repetition वगेर इस बारे में काफी पूछा जाता है exam में और repeatedly questions आते हैं उसमें से तो यह chapter भी आपका scoring भी है और छोटा सा chapter है तो easily आप कर सकते हो chapter 7 company law related है जिसमें आपको drafting of MOA यह सारी कुछ चीज़े इसमें important जो पूछी जाती है वो आप कच्छी से देख के जानी है chapter 9 के अगर मैं बात करूँ तो appearance के बारे में किस तरह से आप बात करते हो किस तरह से ethics होनी चाहिए क्या recipe होना चाहिए यह सारा कुछ इसमें दिया है और कुछ additional points है वो आपको देख लेने है उसके बाद में chapter 10 के अगर मैं बात करूँगी तो compounding of offense जो कि बहुत ही छोटा chapter है और इसमें से एक आदी question exam में आता ही है तो देखो मैंने आपको यहाँ पर जो five chapters बता है वो काफी छोटे chapters है तो सबसे पहले आपको यह सारे chapters को complete करना है within a come time मतलब within a less time में आपको यह सारे chapters इकदम tips पे हो जाने चाहिए अब मैं बात करते हूँ यहाँ पे drafts को लेके जैसी drafts को लेके अगर मैं बाकी balance chapter रूप की बात करूँ तो जिसमें काफी सारे drafts है chapter 1 जो है वो भी काफी important है और वो भी मतलब इतना बड़ा नहीं है ठीके अब जो balance chapters है उसमें काफी सारे drafts है mortgage deed हो गई agreements हो गई contracts हो गई काफी कुछ उसमें है तो वो कैसे करना है थेरी और draft साथ साथ करना है कैसे करोगी जैसे मान लो आपका यहाँ पे outsourcing agreement है मान लो यहाँ पे आपका contract of sale है contract of sale के लिए आपको क्या-क्या points पता होने चाहिए तो यह आपका इससे आपके क्या हो रही है ठेरी भी हो रही है प्लस यहाँ पे आपका draft भी ready हो रहा है जैसे मान लो मैं एक example के तोर पे यहाँ पे ले लेती हूं contract of sale contract of sale में हमें क्या चाहिए consideration पता होना चाहिए किस constitution में दे रहे हैं वो लो उसके बाद में position कब मिलेगा ठीक है उसके बाद में date of delivery क्या होनी चाहिए उसके बाद में I can say date of payment किस तरह से होना चाहिए date of payment क्या होगा installment में करेंगे या one two three installment का आपको देना पड़ेगा कि फर्स installment यहाँ पे यह प्लस यहां पर क्या हो गया आपका क्या हो गया तो अभी अगर जिसने यहां आपके लापन पर मोडिल को touch नहीं किया है वह अभी यहां पर कर सकते हैं वह उँको क्या कर ना होगा जो भी आपके model के ड्राफ्त है elevenसके ड्राफ्ट के साइड में छोटा है वहां स्पेस दिया होगा उस-पेस में स्टाटिंग और ईंडिंग एक्दम प्रॉपड हो डूपवहे पड़िपर्री चैबगे मैं ध्यामट में एक्स इस प्रॉफ डूप हो पूरा अगरा आपको लिखना मिस्टर आप Cornwall ऑप ओए ऑफ मिस्टर एक्टर उआप दाप मिस्टर आर एक्टर य। अपको generating आपको 3 और हाँ जब भी आप द्राफ लिखते हो जब भी आप कोई तरफ का घ्रीमेंट हो तो यहाँ पर आपको भॉक लेटर्स में लिखना पड़ेगा क्या टाइटल है यह अगर यहाँ पर करते हो आपके marks definitely हाँ पे cutने वाले है तो drafting के लिए आपका जो presentation है वो जादा matter करेगा rather than contain contain matter करेगा बट आपका जो starting or ending जो होगा वो आपके लिए काफी जादा माइने रखता है तो आपको वो बिल्कुल भी miss नहीं करना है और जो students सोचते हैं sorry जो कि मैं दो पैन यूज करके मैं मार्क्स लेकर आजाओंगा तो यह आपकी जो आपकी जो thinking यह बिल्कुल गलत है क्योंकि यहां पर एक पैन सी लिखने से ही आपको मार्क्स मिलेंगे दो पैन बिल्कुल अलाउट नहीं है या तो आप completely black यूज करो या फिर आप completely blue यूज करो और आपको अगर कोई point को highlight करना है जैसे मैं यहां पर draft में अगर मैं बोलूंगी जैसे consideration वगिर ऐसे कुछ points आते है तो you have to underline that word consideration means keywords को आपको underline करना है और अपने draft को attractive बनाना है अब असको attractive मतलब यहां पर full पत्ती नहीं करनी है properly आपको क्या करनी पड़ेगी margin and all draw करनी पड़ेगी ताकि आपका जो जो भी आपका draft है वो काफी अच्छा लगे present table लगे ताकि आपको सामने वाला अच्छे से अच्छे marks दे पाएं तो यह मैंना आपको बताया और देखो अब आपके पास time बहुत कम है तो आपको क्या करना है कुछ कुछ मैं आपको एक example देती हूं जिसे exam पूछा जाता है नोटिसेस के बारे में section 80 के बारे में काफी बार पूछा जाता है तो section 80 of cpc का एक आपको अच्छे से करके जाना है उसके बाद में आपको deed देख लेनी है एक दो deed अगर आप देखते हो तो same format है सबका खाली उसका जो contain या title वो अलग हो जाता है उसके बाद में का applications आपको जैसे मैं complaint की बात करते हूं तो complaint का आपको थेरी देख लेना है उसके बाद में mail application आपको देख लेनी है तो कुछ ऐसी बहुत specific relief act की कोई या पर आपका suit होगा वो आपको अच्छे से देख लेना है तो इस तरह से आपको कुछ important चीजे देख लेनी है power of attorney आपको देखनी है कि उसकी wordings काफी अलग है तो वो थोड़ा हमको लिखने में problem होता है तो आपको यह सारे क्या कर लेने drafts देख लेने हैं ठीक है contract आपको इभी एक देखो सारे content same ही है बतलब just उसका एक format की वज़े सा थोड़ा change बतलब format तो same ही है पर उसके सिफ contain change होगी जैसे building contract हो गया तो उसे साब साब को contain बनाना पड़ेगा ठीक है एक पॉइंस सेम ही होंगे ना consideration बगर यह एक change नहीं होने वाले तो यह आपको थोड़ा सा देख लेना है ठीक है उसके बाद में और भी कुछ छोटा मुटा बचता है तो आपको देखने है LLP agreement आपको अच्छे से देख लेना ह बगर इस तरह से वो कुछ भी पूछ सकते हैं अब मैं यहां पर बात करती हूं एक थार्ड मेरी जो important यहां पर टिप है वो यह है कि आपको last five years की question paper देख के जाने क्योंकि बहुत सारे से student से जो paper बिल्कुल देख के नहीं जाते है और repeated questions पूछने के बाद भी उनका paper अच् drafting में दो तरह से question पूछे जा सकते हैं या तो आपको direct बिलेंगे draft करो और assume your data ठीक है और या फिर आपको कुछ case theory form दी जाएगी उसमें आपको उनके content के साब साब को drafting करना है तो दोनों ही question आपको अपने आप से prepare करना है और वहां पर आपका sense of humor चलना चाहिए आपका दिमा उस question में क्या होता है कि normally they are asking the comment question from the module itself वो जो case laws होते हैं जैसे आप देखो कि बहुत सारे ऐसे famous case laws जो आपके module में दिये गए है काल वर्सिस डिया डारेक्टर वगेरा से कुछ case laws है तो वह वाले topic आपको बहुत अच्छे से करके जाना है क्योंकि comment के question में हम कही ने कहीं first जाते हैं तो जो case law वाले जो जिसमें important case laws है जिसमें वीजी रंगा वर्सिस यह वाला आप अगर देखोगे अग्रिमेंट शर्व मुझ भी इसमें miss करो drafting अगर आप कर रहे हो तो आपको 60 प्लस आने ही चाहिए ठीक है क्योंकि मुझे पता है काफी सारे students का text का paper बिल्कुल अच्छा नहीं गया है तो drafting मगर exemption लाते हो तो open book और यह दोनों balance हो जाएगा तो इसके लिए मैं थोड़ा से लंबा वीडियो कर र जैसे FTFM में मैंने suggest किया और काफी student को बहुत पसंद आया और उनका paper धाई से पौनी तीन घंटे में हो गया है तो मैं drafting के लिए आपको suggestion यही देना चाहूंगी कि जैसे यहाँ पर आपकी total number of six question आएंगी right six मेंसे आपको six के six करना है ठीक है कोई option आपके पास नहीं है लेक अब two question में अगर मान लो आपका direct questions पूछते हैं तो सोने पर सुहागा है क्योंकि उसमें क्या होता है दो तरह के question आते है या answer the following या attempt the following जो भी है या फिर वो पूछते है explain the term अब term में आपकी कोई भी terms पूछे जा सकते है जो आपकी short notes जिसे मैं बोल सकती हूं वो पूछे जा सकते हैं तो वह आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए उसके बाद में question number three attempt करना है जो कभी-कभी difference between भी पूछते हैं या फिर डारेक questions भी उसमें पूछते हैं अभी यहां पर आपके पास option हो जाते है तू और टू ए और थ्री और थ्री यह तो आपको यहां पर decide कर ल यह डारेक कोशन अगर पूछा है तो फिर वन टू थ्री वी सेरियल वार्स अब कर सकते हो लेकर अगर कमेंट का question पूछा और उसमें case law जैसे question जैसे आगर आते हैं in case तो फिर ऐसी case में आपको यहां पर simply क्या करना पड़ेगा आपको यहां पर comment के questions को solve करना है तो यहां प आपका कम से कम डेड गंटे में खत्म हो जाना चाहिए अगर उससे उपर टाइम जा रहा है छोड़ दो आपके छोड़ दो आपका ड्राफ्ट देखो मैं आपको इसलिए एडवाइस दे रही हूं क्योंकि जो ड्राफ्टिंग होते हैं ड्राफ्टिंग में पूरे-पूरे पूरे-पूरे यहां आपको बनाना है ओ इसजरी अब यहां पर मैं कुर्श्चन नम्मर फूर की बात करो तो वकल मंँए एक ड्राफ्ट पूछा जाता है तो बह CAS membrane बात कर सकते हो ख़लक Advisory पूछ नंबर 5 में क्या होता है, sometimes they are asking draft, question 8-8-maak के ऐसे एक draft पूछ लेगे, एक direct question पूछ लेगे, लेकिन sometimes they are asking three questions in that, like, 1-4-maak, 6-maak, और बाकी aant-maak, इस तरह से पूछ लेते हैं, इस तरह से, I am not sure, कि यह आता है, लेकिन ऐसे कुछ मैंने देखा था, तो मैं बता रही हूँ आपको, कि drafting में, जो question 5 number होता है, उसमें वो लोग 2 direct question भी पूछते हैं, या फिर एक direct question और एक drafting question, या फिर 2 direct question एक drafting question, इस तरह से वो पूछ लेते हैं, चोटे-चोटे draft उसमें डालते हैं वो, उसके बाद में question 6 होता है, उसमें एक drafting का question आएगा, और एक direct question आएगा, तो कुल मिलाके मैं बात करूँ, तो आपको paper attempt करना है, question number 2, 3, 1, उसके बाद में आपको question number 5, 6, and last में 4 करना है, reason यह है कि 4 आपका आता है, 8, 8 marks का, अगर आपको वो draft easily आते है, तो फिर तो आप अपने serial वे अज़कर सकते हो, लेकिन in case आपको drafting 8, 8 marks वाले नहीं आते हैं, तो उसके पीछ आपको time waste करने के जुरत नहीं है, आप last में भी कर सकते हो, और देखो मैंने क्या किया था, मैंने मेरा पूरा paper sequence में solve किया था, मतलब question number 1 से लेके तो 6 तक मैंने किया था, और in case मुझे बीच में जो चीजे नहीं आ रही थी, मैंने क्या था, उतनी उतनी space छोड़ दीती, आप भी ऐसे कर सकते हो, आप पूरे 3 questions solve करके, question number 4 के लिए 2 pages छोड़ दो, question number 4 जो A part है उसके लिए 2 pages छोड़ दो, फिर B के लिए और 2 pages छोड़ दो, फिर 5th start करो, इस तरह से भी आगर आप करते हो, कि I got 58 marks in drafting, ठीक है तो आप भी कर सकते हो, इतना कुछ tough नहीं है, ये paper काफी scoring है और ये आपको, मैं बोल सकती हूँ, बचा सकता है group 3 में, ठीक है तो अच्छे से prepare करना है, और भी अगर आपको कोई doubts लगी, तो you can message me, or you can comment in the comment section, और अगर आपको ये video अच्छा लगा, तो please like the video, share with your friends, आपकी एक share की वज़े से किसी का attempt बच सकता है, तो do share, ठीक है, और do subscribe my channel, if you are new one to my channel, क्योंकि बहुत सारे students subscribe नहीं करें, उनको video नहीं पहुँच पा लिए, तो आपको चैनल को subscribe करना है, क्योंकि आगे वीडियो कब अपलोड होता है, in case मैं भूल जाओं, ग्रूप पे link डालना तो, तो next video में हम लोग मिलते है, next video भी काफी important है, जो second group दे रहा है, और first group दे रहा है, उन दोनों के लिए काफी important है, तो अच्छे से prepare करना है, और कुछ भी doubts हो, तो मुझे comment section में जरूर पुछे, So, all the best for exam and thank you for watching this video. Bye-bye.